आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स तो प्रश्न बोला गया हमें कि अभिकेंद्रित त्वरण का सूत्र निर्गमित कीजिए, ठीक है? अब देखिए कोई कण जो है अगर अभिकेंद्रित त्वरण हो रहा होगा उसका तो क्या होगा, वो वृत्तीय गति कर रहा होगा, ठीक है? वृत्तीय गति कर रहा होगा तो कुछ इस प्रकार से हम बना सकते हैं उसको, कुछ इस प्रकार से वृत्तीय गति कर रहा होगा। तो मान लीजिए कण किसी समय में यहाँ पे होगा, इस समय जो है इस कण का रेखीय वेग मान लेते हैं हम v है, ठीक है? और केंद्र से जो दूरी है हम मान लेते हैं r है, ठीक है? यहाँ पे कोई केंद्र होगा और यहाँ से यहाँ तक की दूरी है आर मान लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है मान लेते हैं हम, ये भी अभी भी आर रहेगी, ठीक है। और कण क्या हो रहा है, यहाँ से कुछ देर पश्चात जो यहाँ तक यहाँ तक पहुँच जा रही है, ठीक है। तो क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक जो डेल्टा थीटा जो है कोण विस्थापित होगा ये, और यहाँ से यहाँ तक दूरी आर है, यहाँ भी आर है, ठीक है। ये हमारा थीटा, डेल्टा थीटा डिग्री। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं इस कण का रेखीय वेग बताऊं तो क्या होगा, इस दिशा में v होगा। हम मान रहे हैं क्या, एक समान रेखीय वेग से जो है ये चाल कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर ये हमारा डेल्टा थीटा है तो ये जो वाला आपका कंपोनेंट होगा वो भी क्या होगा, डेल्टा थीटा यहाँ से कोण बनाएगा, ठीक है। तो देखिए इस वेग का दो कंपोनेंट यहाँ पे आएंगे, एक तो आपका हो जाएगा v cos डेल्टा थीटा यहाँ होगा, और एक इस दिशा में होगा आपका, देखिए इस दिशा में आपका v sin थीटा होगा, sin डेल्टा थीटा होगा, ठीक है। हमारा v sin डेल्टा थीटा हो गया। अब हम जानते हैं कि जो त्वरण होता है आपका क्या होता है, ये होता है डेल्टा v भागित आपका होगा डेल्टा t होगा, ठीक है। मतलब वेग में परिवर्तन की दर, वेग में परिवर्तन की दर हमारी क्या लागी, त्वरण, ठीक है। अब देखिए हम बात करते हैं यहाँ पे कोणीय हमारा अभिकेंद्रित त्वरण की, ठीक है। केंद्रित त्वरण जो है आपका हमेशा जो है अंदर की तरफ होगा, केंद्र की तरफ होगा, ठीक है, केंद्र की तरफ इस तरीके से होगा। तो देखिए इस दिशा में, इस ऊर्ध्वाधर दिशा में जो हमारे वेग में परिवर्तन होगा उसी के कारण क्या होगा, आपका अभिकेंद्रित त्वरण आने वाला है। तो देखिए इस दिशा में कौन कौन सा हमारा वेग है देख लेते हैं। तो इस बिंदु पे देखिए, इस बिंदु पे कोई भी वेग नहीं है, ठीक है, वेग जो है इस दिशा में जीरो है यहाँ पे। और इस बिंदु पे देखिए जब हमने डेल्टा थीटा जो है इसको कोणीय विस्थापित किया इसको, तो क्या हुआ आपका ये इस दिशा में क्या आ गया, वेग v sine delta theta, delta theta आ गया, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं त्वरण a बराबर आप लिख सकते हैं अंतिम वेग, ठीक है। अंतिम वेग क्या है हमारा, टी समय के बाद क्या हो गया आपका v साइन डेल्टा थीटा हो गया, ठीक है। और प्रारंभिक वेग क्या था यहाँ पे, जीरो था। यहाँ पे कोई हमारे इस कण को यहाँ से यहाँ तक विस्थापित होने के लिए, ठीक है, dt समय लग रहा है, dt समय लग रहा है। तो देखिए हम लिख सकते हैं यहाँ पे बराबर आपका हो जाएगा v साइन डेल्टा थीटा भागित आपका हो जाएगा dt, ठीक है। अब देखिए अगर हमारा ये जो d थीटा हमने यहाँ पे विस्थापित किया, कोणीय विस्थापित किया है, उसका मान बहुत कम है, तो हम लिख सकते हैं इसको साइन डेल्टा थीटा जो है वो तकरीबन तकरीबन आपका डेल्टा थीटा के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से लिख सकते हैं कि a बराबर आपका हो जाएगा v डेल्टा थीटा भागित dt हो जाएगा।
ठीक है। तो देखिए हमारा डेल्टा थीटा भागित डी टी जो है हमारा, वो क्या है, ये कोणीय विस्थापन की दर है, ठीक है, कोणीय विस्थापन की दर है। तो हम क्या लिखते हैं, कोणीय विस्थापन की दर को हम बोलते हैं ओमेगा, ठीक है। डेल्टा थीटा भागित डी टी बोले या फिर बोले इसको डेल्टा थीटा भागित डेल्टा डी टी, ठीक है, दोनों बराबर होगा। तो देखिए इसको हम इसको लिख सकते हैं क्या, ओमेगा लिख सकते हैं यहाँ पे, तो ए बराबर क्या हो जाएगा आपका, वी ओमेगा हो जाएगा, ठीक है। अब हम जानते हैं कि जो v और ओमेगा में संबंध होता है वो क्या होता है आपका, v बराबर ओमेगा आर होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अगर v का मान यहाँ पे रखते हैं तो क्या हो जाएगा आपका, a बराबर आपका आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर आर आ जाएगा। हम जो यहाँ पे देखिए अभिकेंद्रित त्वरण का मान हम निकाल चुके हैं जो हमें निर्गमित करने के लिए बोला गया था, ठीक है। तो ये हमारा अभिकेंद्रित त्वरण का मान होगा, ठीक है। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।